Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हमारे कुछ लेटेस्ट करंट अफेयर्स को। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला और इम्पोर्टेंट आर्टिकल है Xi Jinping humiliates Biden by refusing a US China summit. तो देखिए क्या ये न्यूज़ है। इस समय आपको पता होगा, इस समय अमेरिका के प्रेसिडेंट जो बाइडन अपनी जनता को और मीडिया को ये बताने में बिजी हैं कि शी जिनपिंग ने उनकी मीटिंग का ऑफर नहीं ठुकराया। जबकि आप अगर देखो तो लगातार जो यूएसए मीडिया आउटलेट्स हैं वो यहाँ पर ये न्यूज़ कवर कर रहे हैं कि कुछ दिन पहले अमेरिका के प्रेसिडेंट ने फ़ोन किया था शी जिनपिंग को, जिसमें 90 मिनट तक उनकी बात हुई थी, बात करी थी उनसे। और जो बाइडन ने बहुत सारे, बहुत बार रिक्वेस्ट भी करी उन्हें कि एक बार सबमिट कर लेते हैं हम ताइवान के इशू को लेकर डिस्कस कर लेते हैं। बट शी जिनपिंग ने ये बात क्लियर कर दी कि मैं आपसे मिलूंगा, मिलूंगा भी नहीं और यही कहूँगा कि जो अमेरिका का एग्रेसिव ट्रुथ है अबाउट चाइना उसे ठीक करो। और ये सब देखने के बाद अमेरिकन्स शॉक्ड हैं कि एक इंटरनेशनल स्टेज पे ये रेपुटेशन हो गई यूएसए की कि जो बाइडन ने 90 मिनट तक उन्हें रिक्वेस्ट की मीटिंग कर लो, मीटिंग कर लो, और डायरेक्ट उन्होंने मना कर दिया। तो क्या रेपुटेशन उन्होंने कर दी है। तो ये एक इम्पोर्टेंट आर्टिकल है। अब हम नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं क्या बात करता है। Guru Ghasidas National Park to become India's fifty third tiger reserve. तो देखिए Guru Ghasidas National Park India का फिफ्टी थर्ड टाइगर रिजर्व बनने वाला है। ये छत्तीसगढ़ में बेसिकली। तो छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने डिक्लेयर करा है, वो सोच, उन्होंने सोचा है, डिक्लेयर करने का सोचा है गुरु घासीदास नेशनल पार्क को। ये जो है स्टेट के कोरिया डिस्ट्रिक्ट में आता है। ये कहाँ आता है? स्टेट के कोरिया डिस्ट्रिक्ट में आता है वहाँ। और ये जो डिसीजन है ये लिया गया है Chhattisgarh state wild life board के द्वारा, Chhattisgarh state wild life board के द्वारा, जिसके चेयर्ड चीफ मिनिस्टर कौन है? भूपेश बघेल। इससे पहले ये डिसीजन 2019 में भी शुरू किया गया था। बट तो आपको ध्यान रखना है कि Guru Ghasidas National Park India का फिफ्टी थर्ड टाइगर रिजर्व बनने वाला है। अब हम नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं, वो क्या बात करता है। Union cabinet approves rupees 26,000 crore production linked incentive schemes for auto and drone sectors. तो देखिए जो ये ऑटोमोबाइल सेक्टर है और जो ये ड्रोन सेक्टर है, तो इसमें क्या है, छब्बीस हज़ार अट्ठावन करोड़ रुपए का जो पीआईएल स्कीम है उसका अप्रूवल दे दिया है कैबिनेट मिनिस्टर के द्वारा कल ही। और ये जो छब्बीस हज़ार करोड़ का जो पी I L जो स्कीम है, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम, ये तीन चीज़ों के लिए लाया जा रहा है। कौन कौन सी हैं वो तीन चीज़ें? एक है ऑटो सेक्टर, इसमें जो ऑटो सेक्टर मतलब इसमें जो पूरी गाड़ियाँ बनकर तैयार होती हैं उसे कहते हैं। और दूसरा है ऑटो कंपोनेंट इंडस्ट्री, इसमें क्या है, मीन्स जो पुर्जे वगैरह होते हैं गाड़ियाँ, गाड़ियों के वो लगते हैं, वो सेकंड पॉइंट ये हो गया। एंड थर्ड ड्रोन इंडस्ट्री के लिए। और यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि जो अगले पाँच साल में ऑटोमोबाइल और ऑटो कंपोनेंट वाली जो इंडस्ट्री है वो एक नया इन्वेस्टमेंट भी करेंगी, ये बताया जा रहा है यहाँ पे। तो आपको ध्यान रखना है, union cabinet approves rupees twenty six thousand crore production linked incentive schemes for auto and drone sectors. Next article है, day will surely come when article 370 and 35A would be restored. देखिए क्या ये न्यूज़ है, महबूबा मुफ्ती का ये बयान आया है। उन्होंने कहा है कि एक दिन ज़रूर ऐसा आएगा जब आर्टिकल 370 और आर्टिकल 35 ए को रिस्टोर किया जाएगा। ये आर्टिकल था जो जम्मू एंड कश्मीर को बिल्कुल अलग बनाता था। तो नाइन, अ, 2019 में 5 अगस्त को 370 हटा दिया गया था, जैसे कि आपको भी पता है। अब इस 370 के अंदर ही 335 ए आता था, तो वो और भी ज़्यादा डिस्क्रिमिनेटरी था। तो अब 370 हटाया गया तो बहुत बवाल हुआ था, पूरे कश्मीर में कर्फ्यू भी लगाया गया था, बहुत सारे मतलब, अ, अरेस्ट भी हुए थे इस केस में। बट अब धीरे धीरे सिचुएशन जो ठीक होती जा रही है, चीज़ें ठीक हो रही हैं। तो अब क्या है, पॉलिटिकल लीडर्स जो है वो हर जगह से रैली कर रहे हैं। तो महबूबा मुफ्ती ने कहा कि एक 370 और थ्री, अ, ये 35 ए ज़रूर आएगा एक दिन। और ये भी बोला है कि पहले जो दुश्मन बाहर आते थे, बाहर से आते थे, अब वो अंदर हैं। जम्मू कश्मीर के लोग ज़्यादा सफोफिकेट, सफोफिकेटेड, अ, फील कर रहे हैं और हम, हमारा जो है दम घुटता है, ऐसे में हम नहीं रह सकते। तो ये सब बोला है महबूबा मुफ्ती ने। तो गाइस ये थे हमारे आज के कुछ लेटेस्ट करंट अफेयर्स। होप सो आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी then do like, share and subscribe the channel for more videos. Thank you for watching this video.